Hey everybody, I am Dr. Gargi Singh. I am a NEET biology expert और अभी आपके neet के लिए एनटीए की तरफ से एक अपडेट आया है और अपडेट क्या है मैं आपको फटाफट से बता देती हूँ। देखो बच्चों, जब भी आप इस वेबसाइट पे जाएंगे ना neet dot N T A online dot in पे <clears throat> जब आप जाएंगे तो इस वेबसाइट पे आपको एक पॉपअप दिखेगा लाइक this. यहाँ पे आपको तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी हुई है। This is actually a good update. आपको एक जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है सबसे पहला वो ये है कि कुछ बच्चों को बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी लॉगिन करने में आधार कार्ड को यूज़ करके। अगर वो लॉगिन कर भी पा रहे थे तो उनको किसी और का ही एप्लीकेशन दिख रहा था, ओटीपी नहीं आ रहा था। तो अब एनटीए ने क्या करा, आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है। They have disabled Aadhaar login. तो आप लॉगिन कैसे करेंगे? अब आप अपना लॉगिन कर सकते हैं, अपना एप्लीकेशन नंबर और अपना पासवर्ड यूज़ करके लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी है आपका, आप अपना री वेरीफाई कर सकते हैं अपना आधार एंड आपके जो भी एरर्स थे उनको आप करेक्ट कर सकते हैं जाके लॉगिन करके। ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आया था उसमें हमने देखा था कि बहुत ही क्लियरली मेंशन करा हुआ था कि आपका करेक्शन विंडो नहीं ओपन होगा, बट we all know, काफ़ी सालों से हम देख रहे हैं कि करेक्शन विंडो तो ओपन होता ही है और यहाँ पे इन्होंने क्लियर भी कर दिया है कि correction window shall open after the registration is completed. मतलब जो आपका I think ninth March को रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आपका करेक्शन विंडो आ जाएगा for candidates who have completed payment, ठीक है। एंड अगर उनको कोई इन्फॉर्मेशन ठीक करना है तो यहाँ पे मैं आपको एक ये बात बताना चाहूँगी कि दो जो भी आपसे छोटी मोटी गलतियाँ होगी वो आप रेक्टिफाई कर सकते हो और डरने की बात नहीं है। आपकी <coughs> कुछ भी गलती होगी ना, कुछ भी गड़बड़ होगी तो आपको ईमेल भी आएगा एनटीए की तरफ से कि भाई ये आपका गड़बड़ हो गया है, then you can rectify it. And बहुत रेयर ऐसा होता है कि आपका जो कैंडिडेचर है, आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो कैंसिल हो जाए, आपका जो एप्लीकेशन है वो कैंसिल हो जाए, बहुत कम ऐसा होता है, ठीक है। तो डरना नहीं है, नो टेंशन। एक जो तीसरी बात ये बोलिए बच्चे कि candidates are strongly advised to use their own Aadhaar cards, ठीक है, फॉर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, क्योंकि ये आपके दूसरे स्टेजेस में भी यूज होने वाला है, आपकी काउंसलिंग में, ठीक है जी। तो अगर आप किसी और का रजिस्ट्रे आधार यूज़ कर रहे हैं, आधार का इन्फॉर्मेशन यूज़ कर रहे हैं, तो आपका कैंडिडेचर कैंसिल भी हो सकता है। तो ये तीनों बातों को बहुत ही ध्यान में रख के अब आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, ठीक है। अब आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर लीजिए and all the best. And एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगी कि मेरा <coughs> सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अभी ये है कि आप अपनी तैयारी बिल्कुल एकदम ज़ोर शोर से करते रहो। देखो बच्चों, अभी भी अभी जो जितना भी टाइम बचा ना उसमें पूरा दम लगा दो। जैसे कि मैं आपका इस चीज़ में हेल्प करने के लिए यूट्यूब पे मेरे सेशन चल ही रहे हैं सुबह दस बजे। अब आजकल हमने ख़त्म करा है प्रिंसिपल्स वाला चैप्टर, ठीक है। तो कल मैं शुरू करवा रही हूँ मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, बहुत ही डिटेल में करवाऊंगी। अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा है ना कभी भी इस चैप्टर को लेके तो वो भी बिल्कुल क्लियर होगा। एंड I am sure कि मैं आपके पूरे जितने भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं वो आपके सारे ठीक होने वाले हैं, क्योंकि इसके एक एक कॉन्सेप्ट को हम बहुत ही डीप लेवल पे जाके समझने वाले हैं, बिल्कुल डिटेल में मैं करवाने वाली हूँ, इसलिए मैं दो दिन में करवाने वाली हूँ। इसके लिंक मैं आपको इसी वीडियो के कमेंट में पिन कर दूंगी, उसको जाइए, क्लिक करिए, लाइक करिएगा और दस बजे पहुंचिएगा इस सेशन में, वेरी इंपॉर्टेंट सेशन। दूसरी बात मैं बताऊंगी, इसी चैनल पे मेरी एक सीरीज चल रही है, रीस्टार्ट सीरीज, तो आप इस पे से भी, यहाँ पर भी मैं बच्चों आपको although this is a fast track series है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको बिल्कुल डिटेल में हर एक चैप्टर करवा रही हूँ। मैंने ट्वेल्थ से शुरू करा है क्योंकि कुछ बच्चों के बोर्ड्स भी आ रहे हैं, तो इस सीरीज़ को भी जाके ज़रूर देखिएगा। जैसे कि हमारा ह्यूमन रिप्रोडक्शन खत्म हो चुका है, sexual reproduction in flowering plant, reproductive health, and आज मैंने प्रिंसिपल वाला चैप्टर खत्म करवाया है, cell the unit of life भी मैंने खत्म करवा दिया है, बायोलॉजी के जो प्रैक्टिकल वाले टॉपिक्स हैं वो भी खत्म हो गए हैं। So this is how we are going to prepare. And let me tell you one thing कि nobody can stop you. एक बात आप अपने दिमाग में रख लीजिएगा कि अभी भी आप पूरा दम लगाइएगा, जितना दम बचा है बच्चे लगा दीजिएगा, क्योंकि लास्ट में बहुत सारे बच्चे गिव अप कर जाते हैं। आप उन बच्चों में से मत बनिएगा। अभी तो टाइम है कि उठना है, चलना है, दौड़ना है, रेंगना है, बस रुकना नहीं है, ठीक है ना? तो रुकना नहीं है। And all the best, I will see you in the next class. Bye bye.